हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Testbook dot com. I hope so आप लोगों को मेरी ऑडियो और वीडियो अच्छे से आ रही होगी। तो इस वीक में हमारे कौन-कौन से ऐसे पहलू थे जो बड़े इंपॉर्टेंट रहे, मतलब ये वीक में जो हमने current affairs पढ़े उन सब के ऊपर हम यहाँ पर गौर फरमाने वाले बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक एक करके हम उनके ऊपर बात करेंगे और उनके ऊपर सीखेंगे वो कौन-कौन सी बातें जो हमको फोकस रहनी चाहिए जिनके ऊपर। दोस्तों ये Testbook पास है, अगर आप इसको इनरोल अभी तक नहीं किए हैं तो हमारे जो टेस्ट है जो कि 510 एग्जाम्स के लगभग सैंतीस हज़ार मॉक टेस्ट है, इनमें आप P A C P A S S लगा करके, मतलब पैक पास लगा करके आप इनमें इनरोल कर सकते हैं और आपको ये तीन सौ साठ रुपये का मिलेगा। तो जितने भी बच्चे आप इसका इस्तेमाल करिए और इनरोल हो जाइए। तो हमारे इतने सारे बच्चे जो कि रेगुलर यहाँ से सीख करके पढ़ करके अपने सिलेक्शन को पा चुके हैं। अब आपकी बारी है, इस लिस्ट को दुगना तिगुना चौगुना मैं बड़ा बनवाऊंगा जिसमें आप लोगों के नाम यहाँ पर दिखाई देंगे, लेकिन उसके लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। दिन को रात, रात को दिन, सुबह को छः बजे को अपने दिन की शुरुआत करिए, रात में आराम से पढ़िए और सिलेक्शन के आगे लेकर के जाइए। दोस्तों रिवीजन हम लोग यहाँ पर करते हैं कि कौन से ऐसे महत्वपूर्ण पहलू थे जो हमारे लिए बड़े महत्वपूर्ण है इस वीक में। बहुत ही महत्वपूर्ण वीक गुजरा ये वाला, आप लोगों ने यहाँ पर बहुत अच्छे से चीज़ों को सीखा, बहुत अच्छे चीज़ों को पढ़ा। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें तो चौथा भारत और किसके बीच में टू एंड टू हमारा मतलब two plus two ministerial dialogue चला था। सऊदी अरब है, यूएसए है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पर अगर मैं क्वेश्चन पूछूं तो क्या होना चाहिए, टू प्लस टू जो मिनिस्टीरियल डायलॉग है ये कौन से कंट्रीज के बीच में हम देखने को मिलेगा। बच्चे सब यहाँ पे जवाब दे रहे हैं कि सर सही उत्तर होना चाहिए, जितने लोग बोला सर इसका सही जवाब होना चाहिए ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यूएसए के साथ हमने ये टाई अप किया हुआ, यूएसए के साथ ये हमारा डायलॉग देखने को मिलेगा। तो अमेरिका के साथ हमारे एस जयशंकर और उनके समतुल्य मंत्री जो है ये वार्ता किए थे, जिससे इंडिया की इकोनॉमी डिफेंस को लेकर के बातचीत की गई थी और इसमें राजनाथ सिंह और एस जयशंकर हिंदुस्तान के दो मंत्रियों ने शिरकत किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपको बता रहे हैं, नीति आयोग यहाँ पर कई सारे आंकड़ों के ऊपर रिपोर्ट देती है, अपने राज्यों को रैंकिंग देती है कि कौन राज्य यहाँ पर कैसा लाई कर रहा है। तो एक और रिपोर्ट इस हफ्ते हमारे यहाँ पर आई, NITI Aayog state energy and climate जो इंडेक्स राउंड था, इसमें हमारा जो सबसे नंबर एक पर राज्य बना वो कौन सा था? महाराष्ट्र था, गुजरात, राजस्थान, केरल, कौन सा ऐसा राज्य था जो नंबर एक पर आया हमारे नीति आयोग के संरक्षण हमारे सर्वेक्षण में? वो सर्वेक्षण था state energy and climate index round. तो यहाँ पर जनता अगर देखेंगे एक्सपोर्ट प्रिपरेशन इंडेक्स में जो गुजरात है वो टाइप पर टॉप पर था। इसी तरीके से यहाँ पर हमारा गुजरात जो है इस वाले इंडेक्स में भी टॉप कर रहा है, तो गुजरात को यहाँ पर दिया गया। नीति आयोग के बारे में हमने बातें की, नीति आयोग हमारे एक non constitutional and non statutory body है, मतलब ये एक थिंक टैंक की तरह काम करती है गवर्नमेंट का। प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके national institution for transforming India बनाया था, गया था। पीएम इसके चेयरमैन होते हैं हमेशा। ठीक है, तो हम लोगों ने ये बात की। अभी अभी यहाँ पर देखेंगे कि अप्रैल 2022 में डीआरडीओ और भारतीय सेना के द्वारा एक रॉकेट को लॉन्च किया गया। एक रॉकेट लॉन्चर होता है जिससे हमारे रॉकेट लगातार लॉन्च किए जाते हैं। एक तरीके से ये हमारे धनुष की तरह काम करता है। ये अपग्रेडेड वर्जन है किसका, पृथ्वी वन है, पिनाक एम के वन है, धनुष है या पृथ्वी सेकेंड है। तो हमारी यहाँ पर सारी के सारे डिफेंस सिस्टम है और हिंदुस्तान पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इक्विपमेंट हमारे एक्सपोर्ट करने वाला कंट्री बना है 2019 के अभी तक में। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, जितने लोग बोले सर पिनाक एम के वन होगा, मुझे उनका जवाब बिल्कुल सही है, Pinaka M K one is right answer. यहाँ पर कौन सी देश के जो हमारे प्रधानमंत्री है उनको यहाँ से हटा दिया गया है, और क्योंकि उनकी अल्पमत में आ गई, एक सौ बहत्तर सांसद चाहिए थे लेकिन उनके सपोर्ट में केवल एक सौ छाछठ आए इमरान खान साहब जी के सपोर्ट में, और उनकी गवर्नमेंट इस वीक में गिर गई। और नए जो प्रधानमंत्री बने हैं वो नवाज शरीफ के भाई शहनवाज शरीफ हैं, है ना। तो यहाँ पर जितने लोग शहनवाज शरीफ की पाकिस्तान अब हो चुकी है, तो पाकिस्तान कैपिटल इस्लामाबाद है, बिल्कुल सही है। तो एनसीपीआर, हमने यहाँ पर पिनाक घोष की बात की थी, <laughs> पिनाकी चंद घोष जो कि हमारे पहले पहले जो है वो लोकपाल थे, और एनसीपीआर मतलब राष्ट्रीय बाल अधिकार के आयोग की बात करेंगे तो पिनाक कानून गो है, तो दोनों में बड़ा कंफ्यूजन होता है नाम में, अभी मैं कंफ्यूज हो गया था। तो ये हमारे इकतीस से लेकर के हमारा जो ग्यारह से ले अप्रैल से लेकर इकतीस मई तक जो हमारा पर्व मना रहे हैं वो कौन सा है। तो गाइज ये जो है अगर आप देखेंगे, आपने भी बोर्ड के एग्जाम दिए होंगे, यूनिवर्सिटी के एग्जाम दिए होंगे, तो ये हमारा परीक्षा का समय चल रहा है, तो परीक्षा पर पर्व का ये चौथा वर्जन है, तो परीक्षा पर्व is right answer. Ramnath Kovind ji ने माधोपुर घेड़ मेले की शुरुआत किस जगह पर की है? राजस्थान का जो घेड़ मेला है ये कहाँ पर इसकी शुरुआत की गई? राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात या यूपी, कहाँ पर इस मेले को आप देखेंगे? तो जनता यहाँ पर जवाब दे रही है सर राजस्थान का जो घेड़ मेला है, सॉरी माधोपुर का जो घेड़ मेला है राजस्थान में नहीं होता है, ये हमारे गुजरात में होता है। और रामनाथ कोविंद जी ने इसकी शुरुआत की तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो माधोपुर का मेला हमारे गुजरात में होता है, मैंने राज, राजस्थान बोला था, नहीं ये गुजरात में होता है। आपको बताना है कि India alumni portal for the foreign scholars, जो हमारे विदेशी भी स्टूडेंट हैं उनके लिए एक पोर्टल शुरू किया है, alumni portal, India alumni portal, web पे आप जाके सर्च कर सकते हैं। लेकिन ये फॉरेन स्कॉलर्स के लिए वहाँ पे उनको सम्मानित किया जाएगा। सही जवाब होना चाहिए, इसकी शुरुआत की मीनाक्षी लेखी जी ने। अगला क्वेश्चन है, हमारे यहाँ पर शाहीन थ्री जो कि हमारे जमीन से जमीन तक मिलने वाली मिसाइल है, उसका सफल परीक्षण कौन से देश ने किया? ईरान, सऊदी अरब, पाकिस्तान या बांग्लादेश? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पर अगर देखेंगे तो ब्लास्टिक मिसाइल शाहीन थ्री का परीक्षण करने वाला जो देश है वो है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। National award for the three years दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस नामदेव अवार्ड किसको दिया गया? सत्यपाल मलिक, एस एस दुल्लत है, अनिल बैजल है या एक और दो दोनों है। तो नामदेव अवार्ड हमने देखा था जो हमारे आ, गवर्नर साहब सत्यपाल मलिक और अनिल दुल्लत, नहीं ए एस दुल्लत साहब, इनको मिला हुआ है, अनिल बैजल जी को नहीं मिला हुआ है, तो इनका नाम यहाँ से हटा करके इन दोनों के ऊपर टिक कर देते हैं।
आपको बताना है कि यहाँ पर हमारे राष्ट्रीय संयुक्त सभा ने किस देश को मानवाधिकार परिषद से निलंबित कर दिया है? तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर रसिया यूक्रेन वॉर की वजह से रसिया को हटाया गया है। बोला जाए भाई ये अपने ये उल्लंघन कर रही बातों का। इस बार के हमारे जो स्वास्थ्य दिवस था, जो आपने सात तारीख को बताया था, इसका थीम क्या था? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी और 1950 से हम लोग वर्ल्ड हेल्थ डे मना रहे हैं। दोनों इंपॉर्टेंट है और इस बार का थीम था अवर प्लेनेट अवर हेल्थ, ये इस बार का थीम है, तो ये हम इसके ऊपर टिक कर देते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अप्रैल 2022 में हीरोज ऑफ 1971 ये किताब का विमोचन किसने किया? तो वो युद्ध जिसमें पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी थी हमेशा की तरह, ये कुछ ऐसे वीरों की कहानियों से है जो कि हमारे को बहुत प्रेरणा देती है और इसकी शुरुआत मुझे लगता है कि डिफेंस मिनिस्टर साहब ही करेंगे हमारे देश के, मतलब राजनाथ सिंह को ये आ, किताब शुरू करना पड़ा था। सात अप्रैल को DGC ladies open amateur golf tournament किसने जीता है? यहाँ पे हम लोग बात करें तो डीजीसी हमारा जो गोल्ड गोल्फ ओपन टूर्नामेंट है, इसको रिया जादौन ने जीत करके इतिहास रचा हुआ है। अगला क्वेश्चन है सस्टेनेबिलिटी कॉन्क्लेव 2022 की मेजबानी कौन सा हमारा जो है वो कर रहा है, मतलब सस्टेनेबल कॉन्क्लेव ये इस बार कहाँ पे, कौन सी आईआईटी या कौन सी एनआईटी करेंगी? बहुत बढ़िया, सभी बच्चे यहाँ पर बोल रहे हैं सर सस्टेनेबिलिटी हमारा जो इंडेक्स है उसमें इंडिया का रैंक है वन ट्वेंटी, एक सौ बीसवीं रैंक है, ठीक है ना। और सत्रह गोल डिसाइड किए गए थे, जीरो हंगर हो गया, हमारा पावर्टी हो गया, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, इन सबको लेकर के ये हमारे बनाए गए थे। और इंडिया में इन्हेंस करने के लिए हर साल ये सस्टेनेबिलिटी कॉन्क्लेव होती है, सतत विकास ये कॉन्क्लेव होती है। और इस बार ये उत्तराखंड को जिम्मेदारी दी गई। एनएसएसआईटी उत्तराखंड रुड़की में आप इसको देखेंगे, तीन नंबर सही जवाब है। कैबिनेट ने कितने चरणों में सरकारी कार्यक्रम में फोर्टिफाइड चावल को वितरित करने की योजना बनाई है? फोर्टिफाइड चावल आप सभी को मैंने बताया था कि इनके ऊपर हमारे न्यूट्रिएंट्स की लेयर चढ़ा करके बच्चों को परोसा जाएगा। तीन, चार, पाँच या छः, तो जनता यहाँ पर बोलेगी हमारे जो चरण है वो हमारा बाईस से तेईस, तेईस से चौबीस, ये हमारे चौबीस तक, मतलब तीन चरणों में होगा। तो बाईस, तेईस एंड चौबीस, ये दो हज़ार बाईस, तेईस और चौबीस में तीन चरणों में चलाया जाएगा। कमल्यूज रेजिडेंशियल स्कूल के नाम पर जो हमारी तस्वीर है कनाडा में, जो कमल्यूज रेजिडेंशियल स्कूल है, वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बच्चों का जहाँ पर इंतकाल हुआ था उनको दफनाया गया था, वो फोटो खींची और रात के अंधेरे में जिसको फोटो ऑफ द ईयर दिया गया, ये फोटो खींचने का जो श्रेय है वो किसको जाता है? तो पहली बार पैंसठ साल के इतिहास में किसी व्यक्ति की फोटो नहीं है और फिर भी इसको photo of the year award दिया गया है। ये हमारे एमर बैक्रन है, एमर बैक्रन ने ये फोटो खींची थी, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। कौन सा उपन्यास हमारा बुकर प्राइज में सम्मिलित किया जाने वाला पहला हिंदी उपन्यास बन गया? तो बहुत इजी क्वेश्चन है ये भी, बहुत बार हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। यहाँ जनता बोलेगी सर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो हमारा जो टॉम ऑफ सैंड है, गीतांजलि श्री ने इस उपन्यास को लिखा है और बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए इतनी बार रिवीजन करने से हमारे दिमाग में सारी बातें धीरे धीरे से बैठ जाती है, इसीलिए बार बार इनका रिवीजन मैं आपको कराता हूँ। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, हमारे पूरे वर्ल्ड में अमेरिका सबसे शक्तिशाली देश है और वहाँ की जो सबसे टॉप मोस्ट हमारी कोर्ट है वहाँ पे पहली ब्लैक वुमेन जो है जज की तरीके काम करने आई। पहली ब्लैक वुमेन जो है वो जज की तरीके काम करने आई। उनका नाम क्या है, ये हमारे ऑप्शंस में से आपको चुनना है। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे यहाँ पर शायद इस प्रश्न का जवाब जानते हैं कि हमारे देश की पहली अश्वेत महिला, पहले हमारे देश की नहीं अमेरिका की पहली अश्वेत महिला जिनको हमारे अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट में अश्वेत महिला के तौर पर चुना जा रहा है वो है केतानजी ब्राउन। यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार जितने बच्चे बोल रहे हैं उनका विचार मुझे ऐसा सही लग रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने वायु सैनिक दल के पहले बैच के किस देश में अपना परीक्षण पूरा किया है? किस देश में अपना परीक्षण पूरा किया है? अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी या पोलैंड है। तो नौसेना के वायु सैनिक दल में पहले जिस बैच ने अपना परीक्षण पूरा किया है, यहाँ पर हमारे, मैंने आपको पहले बताया था जो हेलीकॉप्टर्स हैं जो नेवी को मिले हुए हैं अमेरिका की तरफ से, उनकी ट्रेनिंग मिल के लिए ये गए थे। दस महीनों की टोटल ट्रेनिंग हुई थी अमेरिकन, हाँ, हमारे अमेरिकन बेस में हमारे भारतीय नौसेना के जवाजों की। नौसेना दिवस हम लोग चार दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। आर हरि कुमार इसके चेयरमैन हैं, सॉरी हेड हैं। R Hari Kumar is a admiral, R Hari Kumar is a head of Indian Navy. Wipro के हमारे आ, Asia Pacific, India, Middle East और अफ्रीका में सीईओ के तौर पर अब कौन काम करेंगे? <clears throat> सतीश डे है, रवि जिंदल है, विवेक जोहरी है, अनीस चेंचा है। जवाब यहाँ पर सभी बच्चे दे रहे हैं और मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है कि जवाब आप लोग बहुत अच्छी तरीके से दे रहे हैं। सही जवाब होना चाहिए अनीस चेंचा। अनीस चेंचा जितने बच्चे बोलेंगे जवाब उनका सही हो जाएगा। केंद्र सरकार ने किस योजना को मार्च 2023 तक के लिए बढ़ा दिया है? मार्च 2023 तक के लिए जिस योजना को बढ़ाया गया है उस योजना का नाम है, बहुत अच्छी तरीके से जनता ने पिक कर लिया है, Atal innovation mission. Atal innovation mission जो है यहाँ पर जितने चार नंबर बोल रहे हैं उनका विचार काफी अच्छी तरीके से आ रहा है। अगला क्वेश्चन है, संगीत नाट, नाटक नाटक एकेडमी पुरस्कार इस बार किसने दिया है? 43 लोगों को यह अवार्ड दिया गया है संगीत नाट, ना, नाटक एकेडमी पुरस्कार ये किसने दिया है? जनता बोलेगी सर वेंकैया नायडू जी ने यह अवार्ड दिया 43 लोगों को। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ जाता है, जियोफेन थ्री जो हमारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया सैटेलाइट है उसको किसने लॉन्च किया है? फिलीपींस है, जापान है, ताइवान है या चाइना है? तो ये हमारे पृथ्वी का आ, परीक्षण करने के लिए उपग्रह छोड़ा गया था, सैटेलाइट छोड़ा गया था और जहाँ से कोविड नाइन्टीन जहाँ का एक ओरिजिन बनाया था, इपी सेंटर जिसको बोलते हैं, है ना, वुहान मार्केट चाइना। तो चाइना ने इसको यहाँ पर आप देखेंगे तो कोविड नाइन्टीन नाइनटीन में पैदा, पैदा हुआ था, इसलिए नाइनटीन बोलते हैं इसको, है ना। और जियोफेन ये भी सैटेलाइट लॉन्च किया इन्होंने। तो दोस्तों ये तो थे हमारे इस हफ्ते के current affairs जो बड़े इंपॉर्टेंट रहे और हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए तो यहीं पे आज के सेशन को समाप्त करते हैं, लेकिन अगर आप किसी भी कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो P S C P S pack pass का इस्तेमाल करिए और हमसे जुड़ जाइए। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good day, best of luck, bye bye guys and take care.